नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं समर सीजन में पैरट की सडन डेथ क्यों हो जाती है, इसका रीज़न क्या है और कैसे हम अपने पैरट को इतनी तेज़ गर्मी में मरने से बचा सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अक्सर समर सीजन में पैरोट की डेथ हो जाती है और इसका मेन रीज़न है डिहाइड्रेशन, हीट स्ट्रोक जैसी बीमारियां। गर्मी के टाइम बर्ड्स पैरट को सबसे ज़्यादा यही प्रॉब्लम होती है, ये गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते और अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो जाती है। तो कहीं ना कहीं आपकी भी लापरवाही रहती है, अगर आप ध्यान देंगे तो ऐसा कुछ होगा ही नहीं। तो चलिए अभी हम बात करते हैं कैसे हम अपने पैरट को मरने से बचा सकते हैं, क्या कुछ प्रिवेंट करना है अपने पैरट को लेकर। तो यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखने की ज़रूरत है। पॉइंट नंबर वन, गर्मी के मौसम में तोते के खाने पीने का खास ध्यान रखना है, उसके डाइट को प्रॉपर मेंटेन करना है। अगर आप पैरट को सही फूड देते हैं तो उसको कई सारी बीमारियों से ऐसे ही बचा सकते हैं। पॉइंट नंबर टू, मॉर्निंग के बाद पैरट को टेरेस या फिर बालकनी में भूल कर भी नहीं छोड़ना है। पैरट को वहीं पर रखना है जहां पर आप रह रहे हैं, या फिर पैरट को रूम के अंदर फ़ैन ऑन करके रखिए। बट यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, अगर फ़ैन ऑन रहता है तो पैरट को केज में ही रखना है, क्योंकि कई बार पैरट रनिंग फ़ैन को देखकर उड़कर उसी तरफ चले जाते हैं, जिसके बाद वो बहुत ज़्यादा घायल हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। पॉइंट नंबर थ्री, गर्मी के टाइम तोते को हर एक दिन गैप करके नहलाना बहुत ज़रूरी है। टाइमिंग की बात करें तो मॉर्निंग के सात से नौ बजे के बीच नहलाना है और कभी भी पैरट को डायरेक्ट धूप से लाकर नहीं नहलाना है, क्योंकि इससे वो बीमार भी पड़ सकते हैं। पॉइंट नंबर फोर, बहुत से व्यूवर्स मुझसे पूछ रहे थे कि पैरट के लिए सही टेम्परेचर क्या है। तो देखिए, अगर टेम्परेचर 25 टू 30 डिग्री तक है तो ऐसे में आपके पैरट को कुछ नहीं होगा, ये बर्ड्स पैरट्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर है। वहीं टेम्परेचर 30 टू 35 डिग्री तक है तो वहाँ पर पैरट को हल्की गर्मी लग सकती है, बट फिर भी पैरट इस टेम्परेचर को ईजिली टॉलरेट कर लेंगे। बट अगर जो टेम्परेचर 40 डिग्री क्रॉस कर गया है तो वहाँ पर पैरट को प्रॉब्लम हो सकती है, उसका बॉडी हीट होने लगता है और कई बार ये गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते और उसकी डेथ हो जाती है।
तो क्या करना है आपको, अगर जो टेम्परेचर 40 डिग्री क्रॉस कर गया है तो वहाँ पर पैरट को ओ आर एस देना है। पहले तो ओ आर एस के पैकेट को 250 एम एल वाटर में घोल लेना है और फिर पैरट को पीने के लिए दे देना है। और कोशिश करें अपने पैरट को ज़्यादातर वैसे फूड दें जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे कि वाटरमेलन, पंपकिन, कुकुम्बर। इसमें up to 90% water content होता है जो कि पैरट को हाइड्रेट रखने में हेल्प करता है और बॉडी में पानी की कमी नहीं होने देता। वैसे मैंने Parrot Summer Food List और Parrot Summer Care Tips पर वीडियो बना रखा है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स, कुछ व्यूअर्स मुझसे पूछ रहे थे कि क्या मैं अपने पैरट को एसी वाले रूम में रख सकता हूँ या फिर नहीं। तो देखिए, पैरट को एसी में रखना रिकमेंडेड तो नहीं है, बट आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि एसी का डायरेक्ट फ्लो पैरट के ऊपर नहीं लगना चाहिए और एसी के फ़िल्टर को भी रेगुलर क्लीन करते रहना है, क्योंकि एसी का फ़िल्टर बहुत जल्दी गंदा हो जाता है, जिसके थ्रू रूम के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन इंटर कर जाता है, जो कि ह्यूमंस के लिए उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता, बट बर्ड्स या फिर पेट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। इसलिए वीक में एटलीस्ट एक बार फ़िल्टर को अच्छे से क्लीन कर लेना है। पॉइंट नंबर सेवन, पैरट को बिल्कुल गर्म जगहों पर नहीं रखना है, जहाँ पर थोड़ा ठंडा फील हो रहा हो वहीं पर अपने पैरट को रखिए। इससे आप बहुत हद तक अपने पैरट को गर्मी से बचा सकते हैं। पॉइंट नंबर एट, कुछ लोगों का यह भी कहना है कि मेरा पैरोट इतनी तेज़ गर्मी होने के बावजूद पानी नहीं पीता है। तो कुछ दिन पहले ही मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाया था, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। बट आपका पैरोट पानी पीता है या फिर नहीं वो अलग बात है। आपको अपने पैरोट के केज में हमेशा एक फ्रेश वाटर का बाउल रखना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया गर्मी के टाइम Parrot क्यों मर जाते हैं और कैसे हम इसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं।